जी गाइस, आज हम आपके लिए लेके आए comparison iPhone XS और iphone11 में। जो भी difference रहेगा इनके specifications में या इनके price में, पॉइंट टू पॉइंट सब आपको इस video में बताया जाएगा, तो video को ज़रूर पूरा देखिए। आपको हम बताते हैं कि iPhone XS लॉन्च हुआ था सितंबर 2018 में, वहीं iPhone 11 लॉन्च हुआ सितंबर 2019 में, तो एक साल का लॉन्च में difference है। वहीं अगर बात करें इनके price की, तो price जब iPhone XS लॉन्च हुआ तो कम से कम पच्चीस हज़ार ज़्यादा था iPhone 11 से, लेकिन आज की बात करें तो इसका price iPhone 11 से कम है इस टाइम। बाकी सब आपको आगे वाली video में बताएंगे, तो जल्दी जल्दी स्टार्ट करते हैं हमारे सबसे पहले पॉइंट से, वो है हमारा इसका डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी। तो iPhone 11 और iPhoneXS दोनों आईफोन्स में हमारे पास है शाइनी ग्लॉसी ग्लास बॉडी। वहीं XS और 11 सीरीज़ में चेंज आया कि एप्पल का लोगो नीचे से सेंटर की तरफ चला गया और वहीं जो नीचे iPhone लिखा हुआ है वो भी वहाँ से रिमूव हो चुका है। बाकी गाइस अगर इनके कैमरा के डिज़ाइन की बात करें तो iPhone 11 का डिज़ाइन मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। मीन्स इसका जो पीछे कैमरा है साथ के साथ जो फ्लैश है वो iPhone XS से ज़्यादा बड़ी है, मीन्स वो ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है हमें। वहीं इसके बाद हम करते हैं बात इनके कलर्स की, तो iPhone 11 में हमारे पास अवेलेबल है छः कलर्स, वो हैं black, white, green, yellow, red और पर्पल। वहीं iPhone XS में हमारे पास आते हैं सिर्फ तीन कलर्स, ग्रे, गोल्ड और सिल्वर। और वहीं साइड्स की ओर चलते हैं भाई, यहाँ XS में है स्टेनलेस स्टील और iPhone 11 में हमारे पास है एल्यूमिनियम बॉडी। वहीं XS की स्टेनलेस स्टील में हमें एक अच्छी क्वालिटी और प्रीमियम लुक वाली फील आएगी। नीचे दोनों आईफोन्स की तरफ चलते हैं तो दोनों में हमें मिलते हैं ड्यूअल स्पीकर्स और चार्जिंग पोर्ट। वहीं अगर फ्रंट में चलते हैं तो दोनों की स्क्रीन साइज में कुछ difference है। iPhone 11 में हमारे पास अवेलेबल है 6.1 इंच की स्क्रीन LCD डिस्प्ले के साथ। वहीं iPhoneXS में हमारे पास है 5.8 इंच की स्क्रीन OLED डिस्प्ले के साथ। वहीं मुझे तो भाई XS ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि वो ज़्यादा हैंडी है, मींस इजीली हैंडल कर सकते हैं। iPhone 11 थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है। दोनों आईफोन्स की ब्राइटनेस लेवल में भी कुछ ज़्यादा difference नहीं है। अगर दोनों के व्यूइंग एंगल की भी बात करें साइड से, दोनों का व्यूइंग एंगल भी ज़्यादा अच्छा है। बट अगर OLED डिस्प्ले की बात करें iPhoneXS वाले, तो वो LCD डिस्प्ले से ज़्यादा बेटर रहेगा। उसमें हमें अच्छा पिक्सल रेशो मिलेगा, साथ के साथ अच्छा PPI लेवल भी मिलेगा iPhone 11 से। iPhoneXS और iPhone 11 दोनों में हमारे पास अवेलेबल है 3D टच का ऑप्शन। जी अब बात करते हैं इन दोनों आईफोन्स के प्रोसेसर की। दोनों में हमारे पास अवेलेबल है लेटेस्ट iOS वर्जन 14। वहीं दोनों में सेम रैम है, चार जीबी की रैम। अगर बात करें इनके चिप की तो iPhoneXS में हमारे पास अवेलेबल है ए ट्वेल्व बायोनिक चिप और वहीं iPhone 11 में हमारे पास है A thirteen bionic chip. Means iPhone 11 एक साल बाद लॉन्च हुआ iPhoneXS से, तो उसमें एक ज़्यादा अच्छी चिप डाली गई है। वही चिप में difference रहेगा कि ये ज़्यादा बेटर परफॉर्म करेगा, आपकी जो बैटरी है उसको ज़्यादा अच्छा कंज्यूम करेगा। बाकी इन दोनों आईफोन्स के प्रोसेसर में आपको इतना difference नहीं लगेगा क्योंकि अगर आप ज़्यादा हाई एंड गेम्स खेल रहे हो तो ही कुछ difference आप मालूम कर पाओगे। इसके बाद बात करते हैं इन दोनों के वेरिएंट्स की। iPhone XS में हमारे पास अवेलेबल है सिक्सटी फोर जी बी और टू फिफ्टी जी वाले वेरिएंट चार जी बी रैम के साथ। वहीं iphone 11 में हमारे पास हैं दो वेरिएंट्स, सिक्सटी फोर जी बी और one twenty eight G B internal वाले वेरिएंट चार जी बी रैम के साथ। नेक्स्ट पॉइंट में हम बात करते हैं इनके बैटरी की। iPhone XS में हमारे पास अवेलेबल है छब्बीस सौ पचास एम एच की बैटरी और iphone 11 में हमारे पास है बड़ी बैटरी इकतीस सौ एम एच की। सो iphone 11 की बैटरी यहाँ काफ़ी आगे है iphoneXS से। आपको लगभग लगभग ऐसे लगाइए कि चार से पाँच घंटे ज़्यादा यूसेज मिल पाएगा। दोनों iphone सपोर्ट करते हैं फास्ट चार्जिंग को। मीन्स अगर आप हैवी गेम्स खेल रहे हो तो iphone 11 सही रहेगा, उसमें बैटरी ज़्यादा टाइम चलेगी। जी फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इन दोनों iphone के कैमरास की। दोनों में हमारे पास अवेलेबल है twelve plus twelve M P dual cameras, लेकिन इनमें कुछ डिफरेंस है। iphone 11 के कैमरास ज़्यादा अच्छे हैं iPhone XS से। जो हमारे पहले कैमरा ट्वेल्व एम पी वाले, तो वो तो हैं दोनों वाइड एंगल कैमरास, लेकिन जो हमारे सेकंड कैमरास हैं दोनों आईफोन्स में, iPhone XS में हमारे पास है वो टेलीफोटो कैमरा और iphone 11 में हमारा जो सेकंड कैमरा ट्वेल्व एम पी वाला वो हमें मिलता है अल्ट्रा वाइड कैमरा। मीन्स हमें ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिलेगी हमारी पिक्चर्स में। और इसके बाद हम इनके जो फीचर्स हैं, कैमरास में फीचर्स हैं, उनमें भी कुछ डिफरेंस है। iphone 11 में हमें मिलते हैं ज़्यादा एक्स्ट्रा फीचर्स, जैसे अगर नाइट मोड की बात करें तो नाइट मोड में iphone 11 ज़्यादा अच्छी पिक्चर्स क्लिक करेगा और iPhone XS इतनी अच्छी पिक्चर्स नहीं क्लिक करेगा जितनी कि iphone 11। वही बात करते हैं ऑफ फीचर्स की, तो दोनों आईफोन्स में हमें मिलते हैं ज़्यादा फीचर्स, जैसे कि पोर्ट्रेट मोड की बात करें या पैनोरमा मोड की, स्लो मोशन भी दोनों फ़ोन्स रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं अगर इनके पोर्ट्रेट मोड की बात करें तो पोर्ट्रेट मोड में भी हमें मिलते हैं एक्स्ट्रा फीचर्स, जैसे natural light, stage light, mono light और कुछ और एक्स्ट्रा फीचर्स। फ्रंट कैमरा में भी iphone 11 iPhone XS से ज़्यादा बेटर है। iphone 11 में हमारे पास अवेलेबल है ट्वेल्व एम पी का फ्रंट कैमरा और वहीं iPhone XS में है सिर्फ सेवन मेगापिक्सल का। लेकिन अगर वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो यहाँ भी iphone 11 ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि iphone 11 में हम रिकॉर्ड कर सकते हैं फोर के में फ्रंट कैमरा के साथ, वहीं iPhone XS में फोर के रिकॉर्डिंग फ्रंट कैमरा के साथ हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते। जी गाइस, अब हम बात करते हैं इनके प्राइस की। तो iphone 11 और iPhone XS जब दोनों लॉन्च हुए थे तो iPhone XS का प्राइस कम से कम आपको हमने बताया कि पच्चीस हज़ार ज़्यादा था, लेकिन इस टाइम की बात करें तो iPhone XS का नए का प्राइस है फिफ्टी एट थाउजेंड के अराउंड, वहीं iphone 11 नए का प्राइस है सिक्सटी फाइव या सिक्सटी सेवन थाउजेंड के अराउंड। वो सब डिपेंड करेगा अगर आपके पास एच डी एफ सी का कार्ड या किसी भी कार्ड पे ऑफर चल रहा है, वो एप्पल के स्टोर में साथ के साथ ऑनलाइन अगर आप फ्लिपकार्ट से भी बाय करते हो वहाँ से भी आपको मिल जाएगा। वहीं सेकेंड हैंड की बात करें तो iPhone XS second hand आपको मिलेगा फोर्टी थ्री थाउजेंड के अराउंड और कलर्स में डिफरेंस रहेगा प्राइस में। अगर आप गोल्ड कलर लेना चाहते हो iphoneXS में तो आपको कम से कम हज़ार रुपये ज़्यादा देना पड़ेगा, क्योंकि गोल्ड कलर की डिमांड ज़्यादा है। वहीं नए iphone में भी जो बाकी कलर्स हैं जैसे XS में ग्रे और सिल्वर, वो iphone के गोल्ड कलर से, XS वाले गोल्ड कलर से कम में मिल जाते हैं, हज़ार से पंद्रह सौ रुपये। और वहीं अगर iphone 11 की बात करें तो ये वारंटी वाला आपको मिल जाएगा मार्केट में फिफ्टी एट थाउजेंड के अराउंड, क्योंकि ये अभी लॉन्च हुआ है तो वारंटी आउट ये अवेलेबल नहीं है। और इसके बाद अगर आपको कोई भी डाउट है इन दोनों आईफोन्स में तो आप नीचे कमेंट कीजिए, आपका डाउट क्लियर किया जाएगा।
तो यहीं पे हम करते हैं हमारे comparison को ख़त्म। और अगर आप ये दोनों आईफोन्स बाय करना चाहते हो इस रेंज में जो हमने आपको बताया, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया जाएगा, आप वहां से बाय कर सकते हो। फ्लिपकार्ट साथ के साथ अमेजोन दोनों का लिंक अवेलेबल है जी। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, आज के लिए बस इतना ही। तो जाते जाते चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और video को कर दीजिए शेयर।